Hello friends, welcome to Imagine Arts. Friends, आज हम बात करेंगे कि आप VLC Media Player से अपनी डेस्कटॉप की screen recording कैसे कर सकते हैं। अगर आप कोई यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहे हैं और आपको screen recording करनी है, आपके पास कोई software नहीं है, आपने नया नया चैनल अपना जो है क्रिएट किया है और आप screen recording करना चाहते हैं, तो आप VLC Media Player से कैसे screen recording करेंगे, वो भी वॉइस रिकॉर्डिंग के साथ। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे और बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा आपको कि क्या आप कैसे VLC Media Player से अपनी screen recording कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ पर हम अपना VLC Media Player open करेंगे। तो मैं यहाँ स्टार्ट पे जाता हूँ और यहाँ से अपना VLC Media Player open करता हूँ। ये हमारा VLC Media Player है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ये हमारा VLC Media Player open हो गया। तो सबसे पहले आपने मीडिया में जाना है। ये आप देख रहे हैं फर्स्ट पे मीडिया, मीडिया पे आपको क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ओपन कैप्चर डिवाइस, आप यहाँ से कंट्रोल सी भी कर सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है कैप्चर डिवाइस। कैप्चर डिवाइस के बाद ये देख रहे हैं यहाँ पर कैप्चर मोड। कैप्चर मोड पर जाने के बाद यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है डेस्कटॉप। डेस्कटॉप सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं desired frame rate for the capture. तो यहाँ पर आपको टेन टू फिफ्टीन पर सेकंड के हिसाब से रखना है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ फिफ्टीन। और यहाँ से आप प्ले में जाएंगे तो यहाँ पर आपको कर देना है कन्वर्ट। अल्ट प्लस ओ भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से कन्वर्ट कर देता हूँ। कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पर हमारे पास कन्वर्ट का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ से आप इसको यही रहने दें जो फर्स्ट पर है हमारा। और यहाँ से आप ये देख रहे हैं क्रिएट ए न्यू प्रोफाइल पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है M P four M O B, इस पर आप टिक करेंगे। और उसके बाद आपको आना है वीडियो कोडेक पे। वीडियो कोडेक पे आने के बाद आपको यहाँ से वीडियो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं कोडेक, कोडेक पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से सिलेक्ट करना है आपको एच टू सिक्स फोर, ये देख रहे हो एच टू सिक्सटी फोर पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से इसको कर देना है। पहले हमें आपको आप प्रोफाइल नेम भी देना होगा आपको। यहाँ पर आप एक इसको प्रोफाइल नंबर दे, जो है नेम दे दें। तो मैं इसको प्रोफाइल नेम दे देता हूँ, कुछ भी नेम दे सकते हैं आप। मैं कोई भी अपना जो अपना नेम भी दे सकते हैं। तो मैं इसको यहाँ पर नेम देता हूँ स्क्रीन। मैंने यहाँ पर स्क्रीन नेम दे दिया इसको और मैं यहाँ से कर देता हूँ क्रिएट। क्रिएट करने के बाद ये आपसे पूछेगा कि आपकी जो जो वीडियो आप screen recording जो करना चाहते हैं वो आप यहाँ कहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पे आप ब्राउज़र में जाएंगे, मैं इसे डेस्कटॉप पर रखूँगा। तो मैं यहाँ पर इसको डेस्कटॉप पर जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। डेस्कटॉप सिलेक्ट करने के बाद आप इसको एक नाम देंगे। मैं यहाँ से इसको नाम दे देता हूँ वीडियो। वीडियो के नाम से मैंने सेव कर लिया है। यहाँ से आपको कुछ नहीं छेड़ना, ऐसे ही रहने दें और इसको यहाँ से कर देना है सेव और स्टार्ट। स्टार्ट करने के बाद ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारी जो screen recording है वो स्टार्ट हो गई है।
अब आपको क्या करना है, मैं इसे कर देता हूँ मिनिमाइज़। हमारी screen recording स्टार्ट हो गया है, हमारा पीसी जो है screen recording हो रही है हमारे पीसी की। अब आपको क्या करना है, अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करना है। तो आप क्या करेंगे, आपको यहाँ फिर से स्टार्ट में जाना है। हर एक पीसी में एक वॉइस रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन होता है, तो मैं यहाँ से दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए वॉइस रिकॉर्डर ये होता है। अगर आपके पीसी में नहीं है तो आप इसे नेट से डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे हर पीसी में आपको मिलेगा। आप विंडोज़ सेवन यूज़ कर रहे हैं, एट कर रहे हैं, टेन कर रहे हैं, तो इसको आपको यहाँ से स्टार्ट कर लेना है और यहाँ से इसके साथ में इसको आप यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। आपको यह करना ही होगा। अगर आप VLC Media Player से करेंगे तो आपकी वॉइस जो है रिकॉर्ड नहीं होगी, वो ओनली आपकी screen recording करके देगा आपको। तो आपको ये वॉइस रिकॉर्डर ज़रूर पे ओपन करना होगा मीडिया प्लेयर के साथ, और बाद में जो आपकी वॉइस जो रिकॉर्डिंग है और मीडिया अपनी जो जो आपने वीडियो रिकॉर्ड किया उसको आपको मर्ज करना होगा उसके वीडियो के हिसाब से। वो आप चाहे काइन मास्टर में कर रहे हैं या किसी वीडियो एडिटिंग ऐप में कर रहे हैं या किसी software में कर रहे हैं, वो आप अपने हिसाब से करेंगे। तो मैं यहाँ से इसको स्टार्ट कर देता हूँ। अभी हमारी जो है वॉइस रिकॉर्ड भी हो रही है और उधर हमारी जो है स्क्रीन की जो रिकॉर्डिंग है वो भी हो रही है। तो आप हम इसे मिनिमाइज़ कर देते हैं। अब मैं यहाँ पर कुछ ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर एक ओपन कर लेता हूँ कुछ भी, मैं यहाँ से एक्सेल ओपन करता हूँ। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे। तो एक हम यहाँ से ब्लैंक पेज ले लेते हैं। इसे यहाँ से अभी मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ। हमारी रिकॉर्डिंग हो रही है, ये देखिए हमारी रिकॉर्डिंग हो रही है। अभी हम इसे यहाँ से कर देते हैं। पहले मैं यहाँ से इसको स्टॉप करूँगा और अब मैं इसे यहाँ से कर देता हूँ क्लोज़, और अपनी वॉइस रिकॉर्डिंग को भी मैं यहाँ से कर देता हूँ स्टॉप और यहाँ से कर देता हूँ क्लोज़। अब देखिए हमारी जो वीडियो जो रिकॉर्डिंग हो रही थी, जो हमारी स्क्रीन की जो रिकॉर्डिंग हो रही थी वो हो चुकी है। ये हमने डेस्कटॉप पर रखी थी। अब मैं इसे प्ले करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए हमारी screen recording हो चुकी है। देख रहे हैं आप, बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं VLC Media Player से और उसे यूज कर सकते हैं। ये देखिए मैंने अभी जो आपके सामने screen recording की थी ये वही screen recording है जो मैंने अपने पीसी की screen recording की है आपके सामने। मैं वही मैंने जहाँ पर जो प्ले की हुई है, आप देखिए। इस तरह से आप अपनी screen recording कर सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं। आप एक नए यूट्यूबर हैं, आप कोई कंप्यूटर से रिलेटेड कोई वीडियो बना रहे हैं, आपके पास कोई software नहीं है और तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इस VLC Media Player से भी अपनी पीसी की screen recording कर सकते हैं और अपना उसे यूज कर सकते हैं। देखिए वही है, ये देखिए यहाँ पे जो मैंने अभी आपके सामने की थी, और ये भी हम इसे क्लोज़ करते हैं। और जो हमारा जो हमने वॉइस रिकॉर्डिंग की थी, तो आप यहाँ पर मैं अपने दिस पीसी में जाएंगे, डॉक्यूमेंट्स में जाएंगे और हमारा जो है साउंड रिकॉर्डिंग, ये देखिए ये हमारी साउंड रिकॉर्डिंग है जो हमने अपनी वॉइस को जो रिकॉर्ड किया था, जो ये देखिए ये हमारी वॉइस रिकॉर्डिंग हो गई।
लेता हूँ।
ये देखिए
अभी हमारी जो है वॉइस रिकॉर्ड भी हो रही है। और इधर हमारी ओपन कर लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर एक ओपन कर लेता हूँ।
देख रहे होंगे आप। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपनी कोई भी screen recording कर सकते हैं, किसी भी चीज़ की आप अगर बना रहे हैं तो इस तरह से आप अपनी वॉइस जो वॉइस और screen recording अपने कंप्यूटर की कर सकते हैं।
एक्सेल एक्सेल।
तो I hope आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मैं बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आने वाला हूं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में एक नई टिप्स और नई ट्रिक्स के साथ। Thank you.